अस्सलाम वालेकुम क्लास। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। हमारा ऑनलाइन क्लास का पहला काम सबक Nazmo Zabt है। इसकी पढ़ाई हम स्कूल में पहले करवा चुके हैं, तो आइए आज हम अल्फाज मायने जुमले करेंगे, जिसके लिखने का तरीका मैंने सामने दिखाया है। इसको देखते हुए आप लोगों ने अपने टेस्ट कॉपीज़ पर यह सारा काम करना है। मार्जिन लाइन के अंदर हम लिखेंगे 15 मार्च, पेज के सेंटर में हम लिखेंगे घर का काम और दूसरी तरफ मार्जिन लाइन के अंदर हम लिखेंगे पीर। इसी तरह से हमने दूसरा वाले पेज में भी इसी तरह से डेट और उसके बाद हम लोग लिखना है घर का काम और पीर। अब हम मार्जिन लाइन के साथ बिल्कुल लिखेंगे उन्वान। उन्वान है हमारे पास Nazmo Zabt। उसके बाद हम लाइन स्किप करेंगे, उसके बाद लिखेंगे अल्फाज मायनी और इसी तरह से दूसरे वाले पेज को हम रेडी करेंगे उन्वान, Nazmo Zabt, वन लाइन स्किप और जुमले। हमारा पहला जुमला है दिल आज़ारी। दिल आज़ारी का मतलब होता है किसी का दिल दुखाना। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी की दिल आज़ारी नहीं फरमाते थे। या फिर हम लिख सकते हैं कि अल्लाह ताला दिल आज़ारी करने वालों को नापसंद फरमाता है। इसके अलावा हम लिख सकते हैं कि हमें किसी की दिल आज़ारी नहीं करनी चाहिए। इनमें से जो आपको ठीक लगे वो आप लिख सकते हैं। दूसरा जुमला है हमारे पास शिकायत। शिकायत का मतलब होता है तकलीफ का इजहार करना। हमें अपने असातिज़ा को शिकायत का मौका नहीं देना चाहिए। या फिर इसके अलावा हो सकता है कि हमें अपने असातिज़ा और वालदैन को शिकायत का मौका नहीं देना चाहिए। थर्ड हमारे पास है मुहज़्ज़िब। मुहज़्ज़िब का मतलब होता है तहजीबदार। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह एक मुहज़्ज़िब इंसान थे। इसके अलावा इसका हो सकता है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुहज़्ज़िब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। या फिर आप लिख सकते हैं कि मुहज़्ज़िब माशरे में तालीम को बहुत अहमियत हासिल है। इसके बाद हमारे पास फोर्थ वाला है मुतय्यन। मुतय्यन का मतलब होता है मुकर्रर। दिन और रात के बदलने का वक्त मुतय्यन है। या फिर हो सकता है कि सूरज अपने मुतय्यन वक्त पर तलू और गरूब होता है। या फिर हम लिख सकते हैं कि फल और सब्जियां अपने मुतय्यन वक्त पर पकती हैं। नेक्स्ट हमारे पास वर्ड है मुनज़्ज़िम। मुनज़्ज़िम का मतलब होता है तरतीब देना। कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्लिम लीग को एक मुनज़्ज़िम जमात बनाया। या फिर हो सकता है कि मैच देखने वाले शायकीन के लिए मुनज़्ज़िम प्लान बनाया गया। नेक्स्ट है हमारे पास तलकीन। तलकीन का मतलब होता है नसीहत करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को हमेशा सच बोलने की तलकीन करते थे। या फिर हम लिख सकते हैं कि कुरान पाक हमें अच्छे कामों की तलकीन करता है। या फिर लिख सकते हैं कि वालदैन और असातिज़ा अपने बच्चों को अच्छे कामों की तलकीन करते हैं। उम्मीद है कि आपको ये सब समझ आ गया होगा। अब आप अपने वालदैन की निगरानी में तमाम काम अपनी टेस्ट कॉपी पर लिखें और ज़ुबानी याद करें। अल्लाह।